OPPO K twelve X versus Realme twelve X. दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स एक बजट स्मार्टफोन है, तो चलिए देखते हैं कौन सा फ़ोन दोस्तों आपके लिए बढ़िया होने वाला है। वैसे दोनों का इस नेम भी सेम सेम है, ट्वेल्व ट्वेल्व एक्स लिखा दोनों स्मार्टफोन्स में। एंड गाइज आइए देखते हैं फिर आपको इसमें क्या क्या मिल जाएगा। सो सबसे पहले गाइज प्राइस की बात कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। सो गाइज प्राइस में यहाँ पे आपको ओप्पो के ट्वेल्व पड़ता है दोस्तों तेरह हज़ार में six G B RAM and one twenty eight G B storage. वहीं पे गाइस तेरह हज़ार पाँच सौ में मिलता है आपको रियलमी ट्वेल्व एक्स, जो कि गाइस तेरह हज़ार पाँच सौ मतलब गाइस पाँच सौ रुपये महंगा है दोस्तों रियलमी का फ़ोन सेम सेम वेरिएंट्स वाला। एंड गाइस दूसरा वेरिएंट्स में ओप्पो का मिलता है guys eight G B RAM and two fifty six G B storage दोस्तों, वो होता है सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का। वहीं पे गाइस रियलमी में सिर्फ eight G B RAM and one twenty eight G B का ही वेरिएंट है दोस्तों, इसमें to fifty six G B नहीं है। तो दोस्तों फिर ये हज़ार रुपये सस्ता है इससे। तो गाइस हम बिल्कुल बेसिक वाली बात करेंगे छः जी बी रैम एंड एक सौ अट्ठाईस G B storage space वाला दोस्तों। तो ओप्पो आपको मिलेगा तेरह हज़ार का एंड गाइस रियलमी आपको मिलेगा तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का। तो चलिए दोस्तों अगला फीचर की बात कर लेते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की दोस्तों। तो गाइस ओप्पो के ट्वेल्व एक्स में आपको मिलेगी six point six seven inches की एल सी डी डिस्प्ले दोस्तों। एंड इसका इस रिफ्रेश रेट वन ट्वेंटी हर्ट्स होने वाला है। एंड दोस्तों इसकी जो पीक ब्राइटनेस है वो दोस्तों वन थाउजेंड निट्स की रहने वाली है। सो गाइस एक डिसेंट कॉन्फ़िगरेशन मतलब इन्होंने दोस्तों फीचर्स दे रखे हैं डिस्प्ले में इस प्राइस के हिसाब से। वहीं पे गाइस रियलमी की बात करें दोस्तों, इसमें भी आपको सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचज़ की डिस्प्ले मिल जाएगी, जो कि थोड़ी सी दोस्तों थोड़ी सी ज़्यादा है as compare to, but guys इसमें आपको full H D plus display मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो इसमें आप one zero eight zero P पे बढ़िया वीडियो स्ट्रीम कर सकते हो। एंड गाइस डिस्प्ले दोस्तों ये भी एल सी डी होने वाली है। एंड uh, दोस्तों रिफ्रेश रेट रियलमी का भी एक सौ बीस हर्ट्ज़ रहने वाला है। सो एंड गाइस जो इसकी पीक ब्राइटनेस है वो नौ सौ पचास निट्स होने वाली है। सो गाइस डिस्प्ले में कोई मेजर फ़र्क है नहीं दोनों स्मार्टफोन में, दोनों में गाइस आपको एकदम बराबर एक तरह के डिस्प्ले देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट केस कैमरा की बात कर लें दोस्तों, यहाँ पे ओप्पो में आपको मिलेगा बत्तीस एम पी का primary camera and two M P guys आपको मिलेगा डेप्थ कैमरा अपने फ़ोन के बैक में। एंड गाइस सेल्फी के लिए आपको एट एम पी का फ्रंट कैमरा दे रहे हैं ओप्पो वाले। वहीं पे गाइस रियलमी वाले आपको पचास एम पी का मेन कैमरा दे रहे हैं with A I and two M P guys दे रहे हैं डेप्थ कैमरा। सो दोस्तों यार ओप्पो से थोड़ा सा मतलब बड़ा कैमरा इन्होंने यूज़ कर रखा है बढ़िया, एक गाइस बत्तीस है, यहाँ पे गाइस पचास है बैक में। एंड गाइस फ्रंट में रियलमी में भी सेम गाइस इन्होंने एट एम पी कैमरा यूज़ कर रखा है दोस्तों। तो कैमरा मतलब फ्रंट दोनों का सेम है, बट गाइस बैक में आपको रियलमी में ज़्यादा बेटर कैमरा मिल रहा है as compare to Oppo thirteen Oppo twelve X. और नेक्स्ट केस बैटरी की बात करें दोस्तों, ओप्पो में आपको इक्यावन सौ एम एच की बैटरी मिल जाएगी with forty five watt super VOOC charger, जो गाइस आपके बॉक्स में ही रहने वाला है, ठीक है। सो दोस्तों ठीक है, मतलब बढ़िया दे रहे हैं ओप्पो वाले भी। वहीं पे गाइस रियलमी वाले भी दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दे रहे हैं, जो कि दोस्तों थोड़ी सी कम है पाँच हज़ार एक सौ से, बट यार डिसेंट है, ये भी कोई कम नहीं है दोस्तों, ठीक है। एंड दोस्तों इसमें भी दोस्तों ये फोर्टी फाइव वोट का चार्जर आपको मिल रहा है सुपर वूक। दोस्तों चार्जर में भी कोई फ़र्क नहीं है यार यहाँ पे। एंड बैटरी भी दोस्तों लगभग दोनों की सेम सेम है। थोड़ा सा चलो हम ओप्पो को बोलते हैं इन्होंने थोड़ी बड़ी दे दी बैटरी, बट उतना कोई मेजर फ़र्क है नहीं।
सो गाइस बैटरी चार्जर में कोई बड़ा फ़र्क नहीं है यहाँ पे। नेक्स्ट केस प्रोसेसर की बात करें यहाँ पे तो आपको ओप्पो मिल जाएगा स्नैपड्रैगन 695 दोस्तों इसका तो स्कोर चार लाख तीस हज़ार के आसपास इस फ़ोन में रहने वाला है। सो दोस्तों ये एक डिसेंट प्रोसेसर है मतलब एंड बजट फ़ोन में दोस्तों आपको अच्छी परफॉर्मेंस देगा स्मार्टफोन ये। वहीं पे गाइज इसमें रियलमी में आपको मिलता है मीडियाटेक का Dimensity six one zero zero plus. So guys इसका स्कोर लगभग चार लाख दस हज़ार के आसपास आता है दोस्तों। थोड़ा सा ये कम है guys as compare to Oppo. So इस तरह का इसमें फीचर्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट केस अदर फीचर्स में आपको दोनों स्मार्टफोन्स में एंड्रॉइड फोर्टीन का सपोर्ट मिल जाएगा। Plus guys one major thing है ओप्पो में यार कि ओप्पो में आपको 360 डिग्री डैमेज प्रूफ बॉडी मिलती है, ठीक है, कि आपका ऊपर से गाइस ये सर्टिफाइड है कुछ मतलब, ठीक है, कि आर्मर कुछ आर्मी वगैरह से कोई टेस्ट होता है रेजिस्टेंस की कुछ, मेरे को भी इसका नाम नहीं गाइस याद आ रहा, बट आपका फ़ोन ऐसा कि ओप्पो वाला कि कहीं भी गिर जाए आपके हाथ से छूट जाए ऊपर से तो ये ब्रेक नहीं हुआ दोस्तों, ठीक है। ये इनका ऐसे प्रॉपर क्लेम है इस ओप्पो का, बट ऐसा रियलमी में हमको हमको कुछ देखने को नहीं मिलता। एंड बाकी गाइस वही दोनों फ़ोन में सिंपल फीचर्स हैं कि आपको फिंगरप्रिंट साइड में मिल जाएगा, तीन पॉइंट पाँच एम का दोस्तों में आपको जैक मिल जाएगा। सो बाकी यार गाइस ओवरऑल अगर आप लोगों को दोनों में से कोई फ़ोन बाई करना हो तो आप लोग कौन सा फ़ोन बाई करना प्रेफर करोगे बताइए नीचे कमेंट करके। एंड गाइस मैं अगर लेना चाहूँ यार गाइस तो आई थिंक मैं यहाँ पे ओप्पो को ले लूँगा, बिकॉज देखो डायमेस्ट प्रोसेसर थोड़ा सा अच्छा इसमें, ठीक है, इस बैटरी भी थोड़ी सी तो बेटर है ही, है ना। कैमरा में दोस्तों थोड़ा सा गाइस कम है बट उतना फ़र्क नहीं पड़ता है मेरे को जितना मुझे लगता है। बाकी इस डिस्प्ले में कोई बड़ा खास फ़र्क है नहीं दोनों स्मार्टफोन्स में। प्राइस में देखो गाइस यहाँ पे हमारा ओप्पो फिर भी तेरह हज़ार का है, ये हमारा गाइस तेरह हज़ार पाँच सौ का है। बाकी गाइस शायद आपको रियलमी ज़्यादा पसंद हो, है ना, मैंने गाइस अपना ओपिनियन दिया जस्ट। बाकी कुछ गाइस मेजर फ़र्क इन दोनों स्मार्टफोन्स में है नहीं, आप दोनों में से कोई फ़ोन ले सकते हो। बाकी अगर आपको जैसे होता कि नहीं मुझे रियलमी का लेना है, मुझे ओप्पो का लेना है, तो दोस्तों वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। And thank you so much guys video को यहाँ तक देखने के लिए दोस्तों। अगर गाइस आप लोग यहाँ तक देख रहे हो वीडियो को तो यार लाइक कर दो यार, सब्सक्राइब कर दो नहीं हो तो। एंड uh, अगर guys you have any query then आप लोग मेरे Telegram पे भी आ सकते हो, उसका आपको गाइस लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। Thank you so much यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए।